एजय मनब साध्य शुत्र का उपसुत्र हरुको चर्चा शुरुवाज गरने छुँ। आज उपसुत्र को पहिलो सुत्रमा चर्चे गर्चु पहिलो सुत्रमा मिले मरनु मरे पच्छी गाने अनुभव एस शरीर माने भोगुनु एस संदर्वमा चर्चे गर्चु हमिलाई थाँच यो शरीर छुटे रजान्च यो हमिलाई थाँच एज हमिलाई यो थाँच नहुने हो बने यो शरीर माने हमिले अनुभव गर्न सपने थेनौ हमिलाई थाँच हो मरनु थाँच हो बने बित्तिके हमिलाई तियो अनुभव उनसक्च उन्च यहां उनसक्च होईन उन्च गर्णु नहीं पर्च एज भाय ना गरिया ना भने तियो जीबन असफल जीबन हो तियो जिवन को मुल्ले छाई ना जुन शरीले मेरी तियुलाई अनुफ़ब नगरी कन बाची रहेको छा बाचे को छा बाचे को ठियो ति मानव बेकार गये बेकार नहीं रहने छाई तेस जिवन को मुल्ले छाई ना जी भीत चणधानाई जीबन चणधानाई हामीले मिरेत्ति उलाई जानना कुछा हाई नप्छाणना सब्धाई अन्भाभ गरना चब्धाई स rodzu की यही अधार इस बनाजी बातार इतथा चोँ अन चाहस अधार जैना कहाई जैना तियो नहीं इस्वोरी एता हो यही यही बीच माने ज्यान उपलब्द अधा जिवन रहेता मेरी तियो को बीच माने ज्यान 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 जुन आजको सब्वेता मां वेवस्था गर्चों तियो अज्यान हो तियो अज्यान हो कि तहां अस्थित्तों लाई जानियेको हुन बिज्यान बिल्कुले अज्यान हो कि नेगी तेहां अस्थित्तों को अनुभाव गर्चों बई ज्यानिक कोही पनी चाहिना रूट्यू नगरी कने केबल बाहिर बाट भवतिक रूप बाट मात्र लीएको हो तेभने भवतिक रूप मा इस परमाड़ोको अंतीम सम्मगएको तेटी धेरे भाववको छहिना फेर गवहर पनी तेहां को उर्जा थीक संगव भगियेको छहिना अजे ब्यापक रूपले भगनपाया कर छहिना बंग्टिक रूप मा पने यो उर्जा आत्मिक उर्जा हो यो अस्तित्त को उर्जा हो एस उर्जालाई भोग्नको लागे मरे पच्छी को आवस्ता अनुभब गन पने हुँझ जोसलि मले पच्छी को अनुभव इस शरीर मागाना सक्दाईना उसलिए ते उर्जा भोगना सक्दाईना ते बिग्यान ले प्रमाड भित्रको अंतीम ते हां बाटावने उर्जा भोगना सक्दाईना हांदेर जिबन में ते उर्जा भोगना सकें जब सम्म ते उर्जा भोगना सकें जएना तेसको मुल्ले बन देना जब जञ्यान नहीं छाईना मुल्ह कर जणिवनि उर्जासाईत रहन च जब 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 आगे जम्म आर्जा भोगना metal सबी चेत्र मां विध्या भारी धी गरनू यो खोई नौँ अतहा आजा शरीर मां इस शरीर लाई छुटाए रहा मेरी तुको अनुभाब गरने थोरे कोशिस गरने छुँँँ अपने अनुभाब कसरी भायो यो थोरे रोचक बनना सक्षा ध्यान द्वारा तमधे धेरे वा अठारा बर्ष बन्दा अज ठूड़ भाईशा के पसी अनुभाब लिये को हुँँ यो अनुभाब मलाई धेरे सानो चौदर बर्ष बन्दा धेरे सानो नहीं चान्दा त्यों समायत मलाई याद थाईना फिरी त्यों हरे एक साल अनुभाब गर थे त्यों अनुभाब मैं ले जारो त्यों जारो को समाय मां त्यों जारो मौसमी जारो होस या अरू कुपकुने पने कारण ले आयेको जारो होस जब मलाई जारो आउंधियो बन्दियो त्यों तो उस समाय मां पहार मां फेरे आउसो दिखाई आलनुँ जस्तो आजकु सब्भेता मां छो अहिलेकु समाय मां छो तो एलो पेठी आमी ली आल शों त्यों अनुभाब गर्न नहीं पाउंदेनों एन दिन पने तो मह भाग्य बस उस समाय मां थे उस परिश्थित मां थे जहां जारो को लाम अनुभाब गर्न पाई थे तो मलाई जरो अज धेरे बन थेओ आज जस्तो कती डिगरी को भनने तो ख्याल भाए ना जब जरो आउं थेओ तो धेरे आउं थेओ साइध तो इस मां मां जुन अनुभाब कर थें कि अनुभाब बिलकुल शरीर बिना को अनुभाब बन थेओ साइध मां अध्यात में कृप मां अध्यात मां को इस मां अधी गए यो योटा कारण थिओ एस जन्मा को यो मात्र होई ना मां पहला जन्मा को बाटने यो शको लाएगे ही योग्य थी योजेशु के होस ती अनुभाब मां जबा मेरो सरीर छोड़ते हो साइध यो कमजोरी को चरम अवस्ता हो मां जबा ज़रो लाए दोई-तिन दिन अनुभाब गर थें तेस दोई-तिन दिन मां इस्तो फिल बन्थे हो इस्तो अनुभाब बन्थे हो कि योजेश शरीर योटा सानुख काण फिर एती गरहुं काण योजेश योजेश अनुख काण बन्थे हो ब्रमत्यस मां हराऊं थें, तहीं काण मां हराऊं थें या आज अरिंगटा लागे को बनें छो, तुमादे ठूलु भाईबसी थापाएं साइध मलाई तहीं अरिंगटा लाएको थियो तुम मत जानने ना, साइध मलाई कामजोरी भाई को थियो तेस अरिंगटा लाएको थियो रत्यो अनुभाब भाईब होला जरो में सुथें रत्यो अनुभाब करतें फिर यत्यो अनुभाब मलाई रोचा कर लागते वो जब तेस युटा काण बननु रट एकदम गारां बननु रट आपनो अस्तित्तो सबाई कही पनी न रहनु कही पनी धानु बस तेस गारां युटा काण मा रही रहनु ती माला अचम्मा लाग थेओ, रोचक लाग थेओ रट ती माले भोग थे जोड़ो बाटा जुरुक ओड थें फिर हींद लामो समाई हिंद थें धेरे टाड़ा समाई एक ले जानती रे ते भोग थें यो तो हींदा पनी मलातियो नहीं अनुभाप भाई राहां थें रो मतिसमा रमाउन थें तीसा जरोमा शितफेल भय को फेर इतिक कमजोर फेरी मन तेस्ट अनुभाब को लागी रमाओं थें फेरी मन आउसदि खृई थे ताडा थेँ अस्पताल अनि मन संचो हों थें फेरी मना तेस्ट अनुभाब ले रजात तर दिन थें जहां शरीर थे ना एवटा काड़ थे ओ गरूंगो काड़ थे ओ मतेसमा बिलाओं थे युँश शरीर को पूरा अस्टित्तु युँ बाहिर को सबही सुनने ता बन थे त्यों मला अचमा लाग थे ओ रो जरो तो मलाई सदेह आयरां थे रो त्यों अनुभाब गर्नों को लागी मां तेस जरों मां नहीं कोशिश गर्न थे तेस अनुभाब को जुन परिपक्कत मामा बने ओ फेरी मां जब ठूलो बाई सक्कें अध्यात मां ध्यान योग पनायां जब मामा जोडियो अध्यान को गही रहे मां शरीलाई छोड़दा जुन अनुभाब बन थेओ मां सान चांदा को त्यों अनुभाब लाए पनी जोड़ थें ता मेरो शरीर छोटना लाए इती सहाज बनें रमा त्यों अनुभाब छीटो रा परिपक्कर रूपले गर्न पाएं इस तही अनेक बेक्ति ले इस अनुभाब लाए आध्यात्मिक साधना पनी बनाय को मली पचिमात्र था पाएं को मही तही अनुभाब रा उनेहोरली पॉपल पाएको जुभाब जाने तैयो ध्यान को लागी अध्यात्म को छेत्रमा August जान्णकू लागी, यियो अतिंत महत्यू पूण रा सहाज बनना सक्थ, रहुआ जुन्शुकी मानिशले गर्ना सक्थ, रहुआ जुन्शुकी मानिशले गर्यों भने, भाहरी श्रीर मने यियो अनभाव भायं भने, एती सहाज रा एती अनकूल रूपली आध्या इस कारण शरीर बिहिंता को अनुभाव महत्त पोना छा। ताव शरीर बिहिंता लाई कसरी भगने इस माथी जोड़ देऊ। पहिलाता सुतनु। शुतेर गर्दा सहज बनच। मले अगीलो चर्चामा शरी लाई सिथेलता को उपाये देगो थी। पतही जोड़ना को उपाये देगो थी। यहां पणिससूतनु। अनि शरीर खोड़नु। सिथेलता पूरववाव छोड़नु। पूरे शरीर छोड़ने माले हाथ छोड़ने संदरवामा अगिलों चर्चा गरेको थी यहां अब पूरे शरीर ने छोड़ने उत्तानों सुतनों हाथ लाए पूरे जमेन मां राखनों सिधा अनि पूरा उत्तानों बैरा आखा बंदगरनों अनि शरीर छोड़नों शरी शरी छोड़ने अभ्यास थोरे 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 गर्दै लामु समय गर्न सक्यों बने तो इसलिए एक दिन अचानक शरी छोटे को अनुभाब फेर अचानक अगर्च उसलिए शरी छोड़ने जब सम्मा कोशिस जारी राख्षा यो जारी रहांदा सम्मा फेरी बंदगरना जब अचानक एक चोटे कोशिस छोड़्च तेहां युटा अचानक नहीं गर्षा यो अनुभाब यो पनि अचानक अनुभाब होँचा अचानक शरी छोड़्च अब यहां युँ अचानक छोड़डा को अनुभाब लाई उसलिए सम्मार न सकना परेओ अब उसलिए डर लाग न सक्छा झाल झाल